नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारे SSC CGL 2018 का जो परिणाम आया था उसके final score card की। Final score card आपको पता होगा 16 अप्रैल को आया और आप लोगों ने बहुत ज़्यादा कमेंट करे कि आप अपना final score card दिखाइए, वो हमारे लिए थोड़ा सा मोटिवेशनल होगा और हम उससे देख के कुछ सीख पाएंगे। तो मैंने सोचा अगर इसी वीडियो को केवल मैं Score card शेयर कर देता हूँ तो शायद आपके लिए उतना ज़्यादा हेल्पफुल ना रहे, लेकिन अगर मैं उसको एक्सप्लेन करूंगा कि प्री में बहुत अच्छा नंबर ना होने के बाद, यानी टॉप 2000 में मैं शायद था या 3000 में था, उसके बाद मेंस के बाद टॉप 1000 में गया और tier-3 के बाद ऑल इंडिया रैंक 429 कैसे बनी, कैसे मैंने मोटिवेशन मतलब मोटिवेशन अपना गिरने नहीं दिया कि प्री में मैं टॉप 3000 में हूँ। कुछ लोग क्या होता है कि प्री में अच्छा परफॉर्म करने के बाद, मेरे कुछ एक दोस्त हैं जिन्होंने प्री में बहुत अच्छा परफॉर्म किया था, मेंस में उनका कम रह गया, और कुछ एक हैं जिन्होंने प्री में भी अच्छा परफॉर्म किया, मेंस में भी अच्छा परफॉर्म किया और tier-3 को हल्के में ले लिया या tier-3 में उन्हें नंबर नहीं मिले और उनकी रैंक बहुत ज़्यादा गिर गई। मतलब मैं ये बता सकता हूँ कि प्री में मुझसे अच्छा परफॉर्म करने वाले, प्री में मेरा जितना स्कोर था, अभी आपको पूरा Score card मैं दिखा दूंगा, प्री में बहुत अच्छा स्कोर किया था उन्होंने, मेंस में भी अच्छा किया और tier-3 में 52 नंबर मिल गया और वो मुझसे पीछे हो गए। तो ऐसा भी है कि देखो कोई भी जो टीयर होता है, कोई भी चरण जो SSC CGL का है उसे हल्के में ना लें। मैं अभी आपको Score card जब आपको बताऊंगा, मेरी Post preference क्या थी, पहली प्रेफरेंस मैंने क्या भरी, ये सारी चीज़ें, और जो tier-4 होता है जो सबसे इंपॉर्टेंट, जिसके लिए मैं सबसे ज़्यादा डर रहा था कि सीपीटी में फेल ना हो जाऊं, वो भी यहाँ पे शेयर करेंगे कि सीपीटी में कितना स्कोर बना, क्या स्कोर रहा, हर चीज़ को, अ, मतलब डीएसटी में कितनी एरर हुई, सारी चीज़ें शेयर करेंगे। तो चलिए वीडियो में आपको डायरेक्ट मैं Score card पे लेके चलता हूँ, और अगर चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। और जो cgl 2020 या chsl 2020 के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा मोटिवेशनल होगा, या cgl 2021, C, अ, chsl 2021 उनके लिए मोटिवेशनल भी होगा, और उनको ये सोर्स मिलेगा मोटिवेशन का कि अगर उनका प्री में बहुत अच्छा स्कोर नहीं है तो भी वो, अ, मतलब अपनी ड्रीम पोस्ट पा सकते हैं। तो चलिए Score card पे लेके चलते हैं। तो ये रहा final score card जिसमें आपको वो डिटेल देते हैं। मैंने कुछ चीज़ें हाइड कर दी हैं, जैसे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, पापा का नाम, मम्मी का नाम और डेट ऑफ बर्थ, ये मैं हाइड कर दिया हूँ कुछ पर्सनल रीजंस की वजह से, ठीक है। बाकी आपको चीज़ें दिख रही हैं, मेरा रोल नंबर क्या था, मेरा नाम, कैटेगरी और जेंडर, ये सारी चारों चीज़ें दिख गई। वो आपको final score card जो देते हैं उसमें आपकी डिटेल्स होती हैं, आपकी मम्मी का नाम, पापा का नाम, gender, roll number, registration number, date of birth, category. आप ये पहली कैटेगरी मतलब आपकी कैटेगरी क्या है और आप किस कैटेगरी से सेलेक्टेड हैं वो भी दिखाते हैं, लेकिन मेरा यूआर है और यूआर से ही सेलेक्टेड हूँ तो इस वजह से एक ही कैटेगरी लिखी गई है। अब आते हैं एलोकेशन डिटेल्स पे। आप देख पा रहे होंगे कि एलोकेशन डिटेल्स में मैंने आपको बताया होगा कि मुझे सबसे इम्पोर्टेंट, मतलब सबसे कह सकते हैं कि सबसे पसंदीदा पोस्ट मेरी ए एस ओ थी। और आपको पता होगा कि विदेश जाने की शौक सबके अंदर होती है, तो मैंने पहला बी जीरो सिक्स डाल दिया था, यानी एम ई ए का होता है, और दूसरा बी जीरो थ्री। आप देख सकते हैं इनकम, इसमें इनकम टैक्स वगैरह अट्ठारह उन्नीस नंबर पे, क्योंकि मुझे इंस्पेक्टर पसंद नहीं है, मतलब मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि मेरे पर्सनालिटी पे वो सूट भी नहीं करेगी और मैं थोड़ा सोशल एनिमल नहीं हूँ, तो इस वजह से मैंने Post Preference एम ई ए भरी, फिर सी एस एस भरी, क्योंकि दोनों दिल्ली बेस्ड जॉब है और विदेश अगर जाने का मौका मिलता है तो मैं इस वजह से बी जीरो सिक्स भर दिया था। हालांकि वो मुझे मिली नहीं, मुझे सेकंड प्रेफरेंस और मेरी ड्रीम पोस्ट कह सकते हो ये बी जीरो सिक्स जो थी वो थोड़ी लालच में भर दी थी कि हो सकता है एम ई ए मिल जाए, बाकी नहीं मिली कोई दिक्कत नहीं, मुझे सी एस एस से मैं मतलब hundred and ten percent satisfied हूँ, ठीक है। आप देख सकते हैं ये सारी ए एस ओ की पोस्ट है, छियालीस सौ, फिर ऐसे। और सी एस एस लेने के पीछे केवल और केवल वजह ये रही है कि मुझे U P S C preparation करनी है तो मुझे दिल्ली रहना था, पहली चीज़। दूसरी चीज़, दिल्ली मुझे पसंद है, वहाँ का सब कुछ मुझे पसंद है। तीसरी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि उसमें सी एस एस में ऐसा मैंने सुना है और जो ऑलरेडी वर्किंग है उनसे मैंने बात करी तो उससे ये पता चला कि मुझे U P S C preparation के लिए टाइम मिल जाएगा। हालांकि सारे डिपार्टमेंट वाले जो डेडिकेटेड हैं वो निकाल सकते हैं, बट सी एस एस में कंपेरेटिवली ज़्यादा समय मिल पाता है और सैटरडे संडे ऑफ होता है तो वो सब कुछ मिला के बैलेंस हो जाता है। और टेबल डेस्क जॉब है, मतलब डेस्क चेयर जॉब है, तो उधर कोई ज़्यादा वर्कलोड भी नहीं होता, तो मैनेज हो जाएगा, मतलब मैनेजेबल है, ठीक है। तो इस वजह से मैंने सी एस एस ली और सी एस एस का थोड़ा जॉब प्रोफाइल वगैरह मुझे पसंद था, इस वजह से सी एस एस ली, ठीक है। अब बात कर लेते हैं स्कोर की। तो देख पा रहे होंगे आप कि प्री में मेरा स्कोर 179.39, जो मैं 180 बोल देता हूँ क्योंकि थोड़ा 180 कहने में भी अच्छा लगता है और मतलब थोड़ा इतना पॉइंट में याद भी नहीं था मुझे, हालांकि मुझे अभी तो 180 ही याद आ रहा था, स्कोर कार्ड आने के बाद 179.39301 था, ठीक है। तो प्री में मेरा स्कोर रॉ कुछ 150 155 ऐसे कुछ था, मुझे एग्जैक्ट नहीं याद है। नॉर्मलाइज स्कोर 179 बना और मेरी सिर्फ मॉडरेट थी। तो प्री में कोई ऐसा नहीं कि मेरा 200 या 190 प्लस था, तो प्री में उतना अच्छा स्कोर नहीं था, आप कह सकते हैं प्री में मेरा एवरेज या गुड स्कोर था, ठीक है। और उसके बाद प्री, आप जो लोग प्री को इंपॉर्टेंस नहीं देते हैं उनको मैं बता दूं कि जिन लोगों ने प्री में मुझसे एज लिया था उनके पास ये ऑप्शन था कि वो मेंस में कम मेहनत करके भी अच्छी पोस्ट पा सकते थे। हालांकि मेरा प्री में एवरेज स्कोर रहा या कह सकते हैं गुड स्कोर रहा, कोई ना कम था ना ज़्यादा। सी जी एल 19 की बात होती तो बहुत ज़्यादा कम गड़बड़ स्कोर था, लेकिन सी जी एल 18 में ये अच्छा स्कोर था, ठीक है। लेकिन प्री के बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चरण होता है जो 400 नंबर का होता है मेंस, मुझे ये भरोसा था क्योंकि मैं मेंस 2017 वाला दे चुका था, अच्छा परफॉर्म कर चुका था, मुझे ये था और तैयारी इस लेवल की हो चुकी है कि कैसा भी पेपर आएगा मैं अच्छा ही करूँगा, क्योंकि मैंने पढ़ा था, मॉक्स वगैरह दिए थे, परफॉर्म अच्छा कर रहा था और आप लोगों को पढ़ा भी रहा था, तब तक चैनल भी बना लिया था, तो अच्छा परफॉर्म कर रहा था, इधर भी चैनल भी ग्रो कर रहा था, साथ में आप लोगों को मैथ्स पढ़ा रहा था, तो मैथ्स में बहुत ज़्यादा एफर्ट डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी, बस प्रैक्टिस और मॉक्स करता रहा।
प्रैक्टिस चैनल से हो जाती थी और मॉक्स वगैरह करता मैं दिन में दो तीन दो मॉक्स तो मतलब मिनिमम देता ही था। एग्जाम से एक महीने पहले तो मॉक्स मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है देना और एनालाइज करना, स्कोर अच्छा आता है, क्विजेज वगैरह, तो ये सारी चीज़ें मैं करता रहा। और उसके बाद मेंस की बारी आती है। जब बात करते हैं मेंस की, तो मेंस आप देख पा रहे होंगे कि मैथ ग्यारह सितंबर, ग्यारह मतलब इलेवेंथ ऑफ सितंबर को मेरा एग्जाम पड़ा था मेंस का। तो उसमें मैथ्स में मेरे रॉ स्कोर थे 193, जो बाद में नॉर्मलाइज होकर 0.22 मार्क्स कम हो गए थे। आप सभी को पता होगा कि 11 सितंबर वाला कंपेरेटिवली इजी था, थर्टीन से इजी था, ट्वेल्थ वाला एवरेज था और इसका कंपेरेटिवली इजी था, तो 0.22 घटे। हालांकि कुछ लोगों के 3-4 नंबर घटे थे जिनके नंबर कम थे, लेकिन मेरा नंबर अच्छा था 193, इस वजह से 0.22 घटे तो 192.78577 ऐसा करके हो गया था। इंग्लिश में मेरे 167 ऐसे कुछ थे, तो दो नंबर या ऐसे कुछ घटा था, तो इतना आपको इंग्लिश में रॉ स्कोर दिख रहा होगा। मेंस में आप देख पा रहे होंगे कि मैंने अच्छा परफॉर्म किया था, 360 के अराउंड मेरा नंबर था मेंस में। तो प्री में जो लोग बहुत अच्छा परफॉर्म कर चुके थे उसमें से लगभग 70 टू 80% को मैं पीछे छोड़ चुका था, मात्र तीन सौ छप्पन अट्ठावन नंबर ला के मेंस में। तो आप यहाँ से ये समझ सकते हैं कि प्री में आप अगर एवरेज भी करके जाते हैं, कुछ लोग प्री का स्कोर आने के बाद पूछने लग जाते हैं क्या मैं मेंस में इतना अच्छा परफॉर्म कर सकता हूँ कि छियालीस सौ मिल जाए। देखो, अगर प्री को आप 20% मानते हैं तो मेंस 60% होता है और टीयर 3 जो रैंक आपका बनाता है उसका भी रोल 20% होता है। मेंस के बाद तो 100% उसी पे हम डिपेंडेंट हो जाते हैं। लेकिन आप ये मान के चलिए कि प्री का, प्री में अच्छा परफॉर्म करना ऐसा नहीं है कि प्री बिल्कुल, अ, अ, क्या कहते हैं आउट ऑफ गेम हो जाता है, लेकिन प्री में अच्छा परफॉर्म करना समझ लो 20% गेम हो गया। लेकिन कुछ लोग प्री में अच्छा नहीं परफॉर्म कर पाते, एवरेज स्कोर रहता है, वो पूछने लगते हैं छियालीस सौ मिलेगी या नहीं। तो मैं प्रत्यक्ष एग्जाम्पल हूँ कि प्री में बहुत अच्छा परफॉर्म ना करने के बाद भी मैंने अच्छी रैंक हासिल करी, और वो केवल और केवल मेंस और अपने जो भरोसा था खुद पे उसके बलबूते। मेंस भी मेरा अच्छा गया, excellent गया, लेकिन मुझसे मेंस में अच्छा परफॉर्म करने वाले बहुत सारे लोग अभी भी बचे थे। मतलब प्री और मेंस के बाद मैं टॉप थाउजेंड में तो आ गया। मुझे ये पता था कि टॉप थाउजेंड नाइन एटी सेवन के अराउंड मेरी रैंक बन रही थी, लेकिन मुझे ये था कि नाइन एटी सेवन चलो सी एस एस की इस बार ज़्यादा वैकेंसीज है तो सी एस एस तो मिल जानी है, लेकिन क्या मैं किसी और पोस्ट के लिए अच्छी रैंक के लिए मेहनत कर सकता हूँ। हालांकि मैं ये भी कर सकता था कि टीयर 3 अगर मैं 60 एवरेज भी परफॉर्म कर देता तो भी मुझे सी एस एस मिल जाती या बहुत सारी पोस्ट मिल जाती एम ई ए को छोड़ के। लेकिन मुझे ये करना था कि अभी मैं जितना अपना मैक्सिमम दे सकता हूँ, जो कि मैंने मेंस को दिया है, जो कि मैंने prelim में बहुत अच्छा ना परफॉर्म कर पाया, फिर भी मेंस, अ, प्री के लिए मैंने हालांकि बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं करी थी, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि प्री में मैंने जितनी मेहनत करी थी उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया था, ये भी कह सकते हैं, है ना।
क्योंकि जीएस सेक्शन में मुझे कम नंबर मिले थे और इंग्लिश भी बहुत अच्छा नंबर नहीं मिला था। इंग्लिश में आप रिजेंबल हो रहा है, मेंस में भी देख सकते हैं कि इंग्लिश में भी उतना अच्छा नंबर नहीं, चूँकि मुझे ये था ना कि मैथ्स में मैं 200 आउट ऑफ 200 कर लूँगा, तो इस वजह से। और सिली मिस्टेक्स जो कर देते हैं लोग, सिली मिस्टेक्स अगर आप नहीं करोगे तो मेंस में मैंने दोनों बार CGL 19 मेंस में और CGL 18 मेंस में दोनों बार सिली की वजह से 200 नहीं है, अदरवाइज एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं था जो मैं कर नहीं सकता था। मतलब सिली वो 2000, अ, जो ये था 2018 वाला मेंस, उसमें एक क्वेश्चन में मेरा कुछ 22/77 आंसर आ रहा था, ऐसे करके 77/22 या 22/77, और मैं 11 से कट नहीं कर पा रहा था कि 2/7 होगा। तो इस तरह की मिस्टेक्स हो जाती हैं वहाँ एग्जाम प्रेशर में, एग्जाम हॉल का जो प्रेशर होता है उसके कारण, ठीक है। तो ये मेंस का रहा, मतलब प्री में एवरेज स्कोर, मेंस में excellent परफॉर्म किया। हालांकि मुझसे अच्छा परफॉर्म करने वाले अभी भी बहुत सारे लोग थे, लेकिन मुझे ये था कि मैं tier-3 में 65, चूँकि CGL 17 में आ चुका है, तो मैं उसमें अच्छा परफॉर्म करूंगा ही करूंगा। लेकिन मैं ऐसा भी कर सकता था कि मैंने 17 में जो परफॉर्म किया वही चीज़ें रिवाइज कर लूँ, इस बार भी 60-65 मिल जाए। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने करी वो अब मतलब जो, अ, कह सकते हो किंग मेकर थी, मुझे टॉप 1000 में से मतलब 1000 रैंक से 429 लाने का जो जिसने काम किया वो था tier-3, जिसको लोग हल्के में ले लेते हैं। तो मेरे भाई प्लीज़ हल्के में ना लें उसको। मैंने अगर हल्के में लिया होता तो आज मेरी रैंक कुछ 800-900 ऐसे कुछ होती। लेकिन आप देख सकते हैं कि tier-3 में मेरा स्कोर कितना था, 75 आउट ऑफ 100, जो कि excellent या एबव excellent, मतलब कह सकते हो Extra ordinary परफॉर्मेंस होती है। हालांकि किसी का 84 भी आया था, लेकिन 75 बहुत रेयर लोगों का आता है, मतलब कह सकते हो कि मुश्किल से 100 लोगों का आया होगा 75 या इससे ऊपर, है ना। पूरे CGL के जो CGL 18 का उसके रिकॉर्ड में 100 लोगों का आया होगा, तो उन 100 में मुझे जगह बनानी थी। और ये भी ज़रूरी नहीं था कि जो 100 लोग हैं मुझसे ज़्यादा पाएंगे वो मेंस तक मुझसे ज़्यादा स्कोर कर चुके हैं। तो मैं यहाँ पे 75 ला के उन लोगों से पी-, मतलब उन लोगों को 15-15 नंबर पीछे छोड़ चुका था जो मेंस तक मुझसे 15 नंबर ज़्यादा थे या 10 नंबर ज़्यादा थे या मेरे बराबर थे। जो 15 नंबर ब-, ज़्यादा थे मेंस तक उनके मैं बराबर खड़ा हो गया था। जो 15 नंबर मतलब मेरे बराबर थे उनको मैं 15 नंबर से पीछे छोड़ चुका था। और ऐसा भी हुआ कि जो लोग मेरे बराबर थे और उनके 52 आ गए, 50 आ गए, उनसे मैं काफ़ी लीड ले चुका था और यहीं से रैंक इंप्रूव हुई। मतलब tier-3 में अगर आप देखो, अगर मैं टॉप 1000 में ना होके टॉप 2000 या 3000 में होता और फिर मेरे 75 आते तो मेरी रैंक कम से कम 1000 जंप करती। लेकिन टॉप 1000 में आपको पता होगा कि इधर जो डेंसिटी होती है, इधर कंसंट्रेशन उतनी ज़्यादा नहीं होती है, मतलब इत-, इत-, इतनी ज़्यादा भीड़ नहीं होती है। तो यहाँ पे एक लड़के को पिछाड़ने के लिए बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा मार्क्स लगते हैं। और अगर आप लोअर रैंक होते हो तो आपको अगर 70 या 75 लाते हो तो बहुत ज़्यादा रैंक जंप कर जाती है। ये लोगों को पता होगा, आप लोगों में से ज़्यादातर लोगों को अगर नहीं पता तो मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो मतलब tier-3 को हल्के में नहीं लेना है। tier-3 king maker होता है। मतलब मैं प्रत्यक्ष एग्जाम्पल हूँ कि tier-3 में मैं, मैंने Extra ordinary परफॉर्म करके और 987 से 429 पे आ गया, ठीक है।
अब ये भी बात कर लेते हैं कि भैया जो जिस टीयर के लिए मैं सबसे ज़्यादा डरा था वो था स्किल टेस्ट, यानी कि DEST और CPT जो होता है, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट जो होता है, इसमें दो लिस्ट आती है आपके tier-3 के बाद। एक होता है DEST के लिए, यानी कि डाटा एंट्री स्किल टेस्ट के लिए, उसके लिए एक लिस्ट आती है, और एक आती है CPT के लिए। हालांकि DEST वाली जो लिस्ट आती है उसमें से बहुत कम लोगों का, मतलब बहुत कम चांस होता है सिलेक्शन होने का। जो जो नॉन CPT पोस्ट है उनमें भी सिलेक्शन उन्हीं का होता है जिनका CPT लिस्ट में नाम होता है। तो CP मुझे सबसे ज़्यादा डर थी कि भैया मैं 120 प्लस पाऊंगा या नहीं। हालांकि मेरा CPT एग्ज़ाम बहुत अच्छा गया था, मेरी टाइपिंग अच्छी थी, मेरी टाइपिंग स्पीड वो अराउंड 45 या 46 हो गई थी और 98%, 99% एक्यूरेसी के साथ। हालांकि मैं यहाँ पे आपको एक <laughs> सबसे बड़ी बात बताता हूँ, ये थी कि जैसे लोग A S D F colon L K J ऐसे करके हाथ रख के प्रॉपर प्रैक्टिस करते हैं, मैंने कभी नहीं किया। मैं ऐसे जैसे रैंडम हम लोग टाइपिंग करते हैं, जैसे उंगलियां चलने लगती हैं, उसी पे मैंने, मेरी जैसी आदत थी उसी पे मैंने प्रैक्टिस करी और उसी को इतनी, मतलब इतने अच्छे से प्रैक्टिस करी। जो लोग मेरे दोस्त हैं CGL 18 वाले मेट्स हैं, उनको पता होगा कि टाइपिंग को लेके मुझसे ज़्यादा कोई नहीं डरा था। हालांकि मैं दो फिंगर या रैंडम जो ऐसे टाइपिंग होती है, इसी से जो आपका CGL 17 का CPT था वो क्लियर कर चुका था। लेकिन मुझे इधर डर था कि भैया इधर कोई गलती नहीं होनी चाहिए, क्योंकि मुझे ASO चाहिए और ASO में CPT जो है वो मैंडेटरी है, वो आपको पास ही करना पड़ेगा। तो अगर DEST की बात करें तो DEST यानी कि डाटा एंट्री स्किल टेस्ट, इसमें केवल टाइपिंग होता है, 15 मिनट में आपको कुछ 2000 की डिप्रेशन मारने होते हैं, बहुत ईजी सा होता है, मतलब डरने की कोई बात नहीं, अगर आप हल्की सी भी प्रैक्टिस करके जाओगे तो आराम से कर लोगे। तो मेरी प्रैक्टिस का नतीजा ये रहा कि DEST में मेरी मिस्टेक जीरो रही, मतलब एक भी मिस्टेक नहीं हुई, एक भी वर्ड का या कॉमा वगैरह की कोई मिस्टेक नहीं, स्पेस वगैरह कोई मिस्टेक नहीं, DEST में मेरे जीरो मिस्टेक आई, देख सकते हैं आप। और CPT में 200 मार्क्स का होता है, अनरिजर्व कैटेगरी यानी जनरल के लिए 120 मार्क्स चाहिए होते हैं पास करने के लिए, मेरे 180 आए। जिस <laughs> मतलब मैं ये नहीं समझ पा रहा, हालांकि मैंने RTI लगा दी है कि भैया CPT में 180 क्यों आए, नंबर कहाँ कटा, ताकि आपको मैं वीडियो बना के प्रोवाइड कर सकूँ कि ऐसी ये गलती ना करना, नहीं तो नंबर कट जाते हैं। मुझे एक चीज़ पता है कि मेरा CPT में MS वर्ड में कटा होगा नंबर, क्योंकि मैंने उधर एक बॉर्डर, सॉरी MS वर्ड नहीं, MS एक्सेल में कटा होगा, एक्सेल में नहीं, पावर पॉइंट में, सॉरी। एम देखो CPT के तीन मॉड्यूल होते हैं, एक DEST होता है, एक होता है एक्सेल, एक होता है पावर पॉइंट। तो मैंने गलती यहाँ पे करी वो है पावर पॉइंट में। पावर पॉइंट में मैंने एक बॉर्डर एक्स्ट्रा लगा दिया था, हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स का होता है, तो वही मुझे लग रहा है वो काटे होंगे, और एक दो जगह फॉर्मेटिंग में एरर आ गई होगी, इस वजह से 180 आया। तो आप देख सकते हैं कि मेरा मतलब ये कुछ स्कोर रहा प्री में, मेंस में और tier-3 में। तो मैं लास्ट में यही कहना चाहूँगा कि भैया अगर आपके अंदर जैसे प्री में एवरेज भी परफॉर्म किया कोई दिक्कत नहीं, आप कट ऑफ से 20 नंबर ज़्यादा हो, मैं बता सकता हूँ अभिषेक सिंह 2017 बैच के, 2016 बैच के प्रत्यक्ष एग्जाम्पल हैं जिनका प्री में स्कोर कट ऑफ से कुछ 8 नंबर ज़्यादा था और आज वो आईटीआई पोस्टेड हैं, मतलब आईटीआई के रूप में पोस्टेड हैं। प्री में 8 नंबर केवल ज़्यादा था। तो ये बिल्कुल हार नहीं माननी कि प्री में मेरे इतने कम थे। मेंस होता है ना, मेंस 400 नंबर का होता है, 60% रोल तो वहीं खत्म हो जाता है। अगर आप मेंस में 370 या उससे ऊपर परफॉर्म करोगे, जैसा कि मैंने CGL 19 में किया, तो आप प्री के स्कोर, प्री का स्कोर मेरा कुछ 172 या 174 था, तो उससे मतलब नहीं। प्री में आपका कैसा भी स्कोर हो, मेंस में अगर आप अच्छा परफॉर्म करते हो, उसके बाद टियर 3 में अच्छा परफॉर्म कर देते हो, तो आपकी रैंक इंप्रूव होनी 100% तय है। तो आपको बस ये करना है कि प्री में कैसा स्कोर है, देखो जब तक प्री ना हो जाए तब तक प्री पे फोकस्ड हो, फिर जब प्री हो जाता है, खत्म हो जाता है, रिजल्ट आ जाता है, मेंस आपको पता चल गया कि मेंस मेरा हो जाना है, मतलब प्री, अ, क्वालिफाई कर जाऊंगा, मेंस मुझे देना ही देना है, तो आप वो 3-4 महीने ये सब भूल जाओ कि प्री में आपका कितना स्कोर है। आप मेंस में Extra ordinary परफॉर्म करो। जो लोग प्री में आपसे 20 नंबर आगे होंगे, 25 नंबर आगे होंगे, उनको आप मेंस में छोड़ सकते हो पीछे, और मान लो नहीं छोड़ सकते तो उनके बराबर आके खड़े हो सकते हो। और बराबर खड़े होने के बाद टियर 3 के लिए मैंने, अ, अराउंड, अ, 60-70 एसेस और, अ, लेटर्स लिखे होंगे। लेटर्स बहुत कम लिखे थे, फॉर्मेट वगैरह मतलब मान लो 10-12 कुल मिला के, फॉर्मल इनफॉर्मल मिला के और ये सारे मिला के लिखे होंगे, लेकिन मैंने एसेज कोई टॉपिक छोड़ा नहीं था और बहुत सारे लोगों को मैंने भेजा भी। और कुछ समय बाद मैं क्या करता था, आप लोगों की जो लेटर मैं चेक करने के लिए मंगाता था CHSL वाले, वो मैं पढ़ता था, उसमें से अगर अच्छी लाइन लग जाती थी तो मैं उठा के अपने नोटबुक में डाल देता था कि मैं ये लाइन मैं भी यूज़ करूँगा। और टॉपिक भी ऐसा आया जिस पे मैंने थोड़ा सा यूपीएससी वाला जो पढ़ा वढ़ा था उसकी सोच से लिखा, तो इस वजह से टियर 3 में अच्छा नंबर भी मिल गया। और मैं ये नहीं कह रहा कि टियर 3 में अच्छा नंबर मिलना आपके पढ़ने पे ही, कई बार आप अच्छा लिखते भी हैं लेकिन, अ, नंबर उतना अच्छा नहीं आता, लेकिन 60-65 आ जाता है। बट आप ये नहीं पूरा कंप्लीटली फेट पे डिपेंडेंट होके नहीं जा सकते। अगर आप अच्छा लिखोगे तो मेरा पूर्ण विश्वास है कि आप अच्छा परफॉर्म करोगे टियर 3 में भी। तो ये था स्कोर कार्ड। आई होप आप सबको इससे कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिला होगा। जो लोग ssc के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे CHSL हो, CGL हो, CPO हो, MTS हो, तो चैनल पे मैंने लगभग प्रीवियस ईयर कवर करवा दिया, मतलब प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन पेपर शिफ्ट वाइज और टॉपिक वाइज आपको प्रोवाइड कर दिया, चाहे वो CHSL 19 का हो, topic wise shift wise CPO हो, CGL mains के तीनों पेपर हो, अभी वाले 2018 वाले, अभी 2018 वाले शायद नहीं करवाए, वो भी करवा दूंगा, और CGL mains के 2011 से लेकर 18 तक टॉपिक वाइज आपको सारी वीडियो मिल जाएगी। जितने भी क्वेश्चंस पूछे हैं 2011 से लेकर 18 तक मेंस में, तो वो SSC CGL mains maths के नाम से क्लास, अ, प्लेलिस्ट है, वो मिल जाएगी आपको। आप प्लेलिस्ट, अ, प्लेलिस्ट चेक करिएगा, उधर आपको प्रीवियस ईयर टॉपिक वाइज और shift wise CGL, CHSL, CPO सारे मिल जाएंगे। और ये सारी चीज़ें previous year is the key. मेरा मतलब मैं आपको लास्ट सजेशन यही दूंगा कि भैया प्रीवियस ईयर बहुत अच्छे से करो, बहुत अच्छे से, मतलब जितना अच्छे से हो पाता है, जितनी बार हो पाता है उतनी बार करो। और ये नहीं कि आप CGL की तैयारी कर रहे हो तो केवल CGL, CPO तैयारी कर रहे हो केवल CPO, सारे एग्जाम CGL, CPO, steno, phase 8, ये सारी चीज़ें जिसमें आपके काम की चीज़ पूछी गई है, चाहे मैथ्स, चाहे इंग्लिश, चाहे रीजनिंग, चाहे जीएस, वो सारी चीज़ें करके जाओ, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। Bye bye.